अदब नाजरीन मैं नाज मिर्जा अवाम टीवी खबरनामे में आपका खेर मगदम है आये डालते हैं सबसे पहले आज के हम सुर्खियों पर एक नजर सरकारी मलाज़मीन का जिला भर में पेंडाउन प्रोग्राम मलाज़मीन ने प्रगती भवन का गेराउ किया और धरना दिया और खाती खायदीन की गिरफतारी तक एहतिजाज का इंतिबा दिया मेर बल्दिया का बस्ती बाटा प्रोग्राम मसलसित जारी है उन्होंने डिवीजन एक और एक तालिस का दोरा किया अवामी मसाइल की समात की और सफाई में ताउन की खोहश की क्या बीजेपी दोहजर और निस के पारलिमानी इंतिखाबात में इंदू उत्वा को एजिंडा बनाएगा एक एहम उड़ता हुआ सवाल आसार बताते हैं के बीजेपी अब खुला रुख इक्तियार करने का जहन बना चुकी है उत्व परदिश में गोश की दुकानों के लाइसस की तद्दित क्यों नहीं की गई हुकूमत और लखनों बल्दिया से अदालत का सवाल जवाब 3 अपरिल तक दिया जाना लाजमी है नाजरीन खबरों के आगास से खबल सुनने की सादत हासिल करेंगे इर्शाद रबानी और फर्माने नबवी गडालू बन बैठा और उसने हमारे लिए मिसाल बयान की और अपनी असल पाइदायश को भूल गया कहने लगा इन गली सड़ी हडियों को कौन जिन्दा कर सकता है आप जवाब दीजिए कि उन्हें वो जिन्दा करेगा जिसने उन्हें अवल मरतबा पाइदा किया था जो सुपकी तरह पाइदायश का बखुबी जानने वाला है वही जिसने तुम्हारे लिए सब्स दर्ग से आग पैदा कर दी जिससे तुम यकाएक आग सुलगाते हो जिसने आस्मानों और जमीन को पैदा किया है क्या वो इन जैसों के पैदा करने पर खादिर नहीं बेशक्त खादिर है और वही तो पैदा करने वाला दाना वो बीना है वो जब कभी किसी चीज़ का इरादा करता है उसे इतना फर्मा देता है कि हो जा तो वो हो जाती है पस पाक है वो अल्लाह जिसके हाथ में हर चीज़ की बादेशाथ है और जिसकी तरफ तुम सुब को लोटाया जाएगा सुरह यासीन आएच शेतरता तिरियसी बिस्मिल्लाहि रुख्मान रहीम अल्ला जल्ले शानहू के नहम से शुरू जो बड़े महरबान नहायती रहम वाले है हज़त अबु खतादा रजियालानू से रिवायत है के नबिया खद्द स्लिल्लाह तुम ने फरमाया सुबसे बड़ा चौर वो है जो अपनी नमास की चौरी करता है साबा रिज़वान अल्ही अजमाईन ने अर्जिकिया या रसुललाह कोई शख्स अपनी नमास की चौरी कैसे कर सकता है तो आप ने फरमाया वो इसके रखू और सजूद पूरे नहीं करता दूसरी रिवायत में के आप सल्लाह सलम ने फरमाया वो रखू और सजदों में अपनी कमर सीधी नहीं करता अदिस मुवारे का अहमद तिबरानी हाकिम इबन खजीर अब खबरी तफसील से कंदकुर्थी लिफ्ट एरिगेशन तनाजा अब संगीन रुख इक्तियार कर चुका है आज सरकारी मलाजमीन ने जिला भर में पेंडाउन एहतिजाज किया और प्रगति भावन का घेराउ किया पियन जी उसकी खियादत में जिले की सरकारी मलाजमीन ने आज अपने अपने महकुमेजाद में पेंडाउन एहतिजाज किया और अपनी ड्यूटियों की अंजाम दही से इनकार कर दिया और जिले की अहम सरकारी इमारत जो के जिला कलेक्टरेट का एहम इसा है यानि प्रगति भावन का घेराउ कर लिया और वही धरने पर बैड़ गए कंदाकुर्टिले फ्रेरिगेशन के मौामले में सियासी खायदीन की बदकलामी से बरहम सरकारी मलाजमीन ने बताया के इनका इहतेज़ चारी रहेगा जब तक के खाती खायदीन की गिरफतारी अमल में नहीं लाई जाती टियन जियो जिलाई सदर किशन ने कहा के ये सरकारी मलाजमीन की इज़त और आना का मसला है इसमें मौफाहिमत की कोई गुनचाईश नहीं है अगर वागरी किसीमलाजम ने गलती की है तो इसके खिलाफ कार्वाई की जाए लेकिन उसकी माबहन को गालिया देना कहां तक मुनासिप बात है उन्होंने कहा के हम अवामी नमाइदों की हिदायत पर काम करते हैं लेकिन इनकी गालिया नहीं सुन सकते उन्होंने दोटोक अंदास में कहा कि जब तक खायती खायदीन को हिरासत में लेकर खानुनी कारवाई नहीं की जाती इनका यह थिजात जारी रहेगा मेर बल्दिया ने आज डिविजन्स एक और एक तालिस का धौरा करते हुए अवामी बल्दी मसायल से वकफियत हासिल की इस मौके पर उन्होंने अवाम से सफाइक में ताउन की खाहश की और कहा के अवामी सहुलतों को यखीनी बनाना इनके प्रोग्राम का मकसद है मेर बल्दिया आकुला सुजाता ने अपने खौसी प्रोग्राम बस्ती बाटा के तहट आज डिविजन नमबर एक और एक तालिस का दोरा करते हुए अवामी मसायल का जायजा लिया इस मौके पर उन्होंने एक अंगनवाडी मरकस की भी तनकी की वहाँ उन्होंने बच्चों को दी जाने वाली तालिम का भी मुशाहदा किया और मिडे मिल्स और दिगर चीजों की फराहमी का भी चायजा लिया अपने इस दोरे के मौके पर मेर बल्दिया ने एक हिल्द सेंटर का भी मौईना किया इस हिल्द सेंटर के अतराफ कच्रे और गंदगी पर हैरत का इज़ार किया जबके अमले ने बताया के अतराफ के लोग ही यहां कच्रा फैंकते हैं जिस पर मेर बल्दिया ने इज़ार तासुफ किया और कहा के हिल्ट सेंटर सहध का मरकज है जहां सफाई लाजमी है और जिन के लिए यह हिल्ट सेंटर खाएम किया गया है अगर वो ही यहाँ पर गंदगी पहलाएंगे दो घर पर अफसुस का इज़ारी किया जा सकता है मेर बल्दिया ने मुखामी अवाम को सफाई में ताउन करने की खोहश की डिविजन 41 में बल्दी सहूरतों और पानी की सरबराही पर अवाम ने इतमिनान का इज़ार किया जबके डिविजन 1 में बाद अवरात ने पानी के तालुख से शिकायत की इसके अलावा बाद चोटी चोटी शिकायते हासिल हुई मेर बल्दिया ने बताया कि अवाम दफ्तरा कर अपनी शिकायत बताएं हम ये मौखा देना ही नहीं चाहते बलके हम खोदी अवाम के दर्मियान पहुँचकर इन से मसाइल पूछ रहे हैं मेर बल्दिया ने बताया कि इस प्रोग्राम के तहट रोजाना दो डीविजनों का एहाता किया जा रहा है मौसम गर्मा के पेशे नजर बिलखुस पानी की सरवराही का जाइजा लिया जा रहा है और जहां खिलत के इमकान है वहां मतबादिल जरायों से तालोग मनसुपबंदी की जा रही है मेर बल्दिया अकुला सुजाता के इस दोरे में इनके हमरा कमिशनर बल्दिया सीहेश नागेश्वर राओ एमेचो सिराजो दिन के अलावां महकु में हेल टाउन प्लाणिंग और दिगर शोबेजात के ओहतेदार मोजूद थे मेर बल्दिया के हाथों सेकड़ो खवातिन बशामूल मुस्लिम खवातिन ने टियारेस से वाबस्तगी का ऐलान किया और पार्टी रुकनियत हासिल की यर कला तबखे के अफराद ने एक साथ रुकनियत हासिल कर ली रियासत भर में टियारेस की पार्टी रुकनियत साजी महिम जारी है और हज़ारों लोग टीरेस की मेंबर्शिप हासिल कर रहे हैं जिला निजामबाद के अलावा शहर में भी टीरेस मेंबर्शाजी जारी है मेर बलदिया अकुलासुजाता के हाथों कई खावातिन ने टीरेस में शमूलियत इक्तियार की जिसमें मुस्लिम उर्खापोश खावातिन भी शामिल है इन खावातिन को मेर बलदिया ने गुलाबी रुमाल पहना कर पार्टी में शामिल करवाया इस मौखे पर मेर बलदिया अकुलासुजाता ने बताया के टीरेस में शमूलियत के लिए एक लोगों में जोश و जजबा देखा जा रहा है बिला लहाज मजगा फूमिल्द हर तपके के लोड टीरेस में शामिल हो रहे हैं उन्होंने बताया कि मिम्बर साजी को लेकर ऐसा जोश माजी में कभी नजर नहीं आया था हकीकत यह कि रियासती वजिर एला केसियर की अवाम दोस्पालसियों से हर शख्ष खुश नजर आ रहा है बिल्खुस शादी मुबारक और कलियान लक्षमी के अलावा अखामती स्कूल्स वजिवजाद और डबर बेडरूम ऐसी स्कीमात है जिसे अवाम को रास फाइदा हासिल हो रहा है और अवाम केसियर की हुकुमत से मुतमाइन वा खुश है और टियारे से वाबस्तगी अख्तियार कर रहे है मना गौरवनील केसियर कारु चेपटिन संक्षेम पतकालनी गुर्थु पेट्टु कोनी 100% सब्व्यत नमोदु कारिकरमोन पालिकोंतुनना पार अंदरिक गुडा नेन मरोसारी दन्यवादु तेल्पूनतानु शहर के एरकला बस्ती में आज मुकामी खायत साई कुमार की गयादत में यरकला तबखे के साहिक्रो लोगों ने टियारेस की रुकनियत हासिल की और टियारेस से अपनी आटुडवा बस्तागी का इसहार किया इस मौके पर सौई कुमार ने कहा कि इस बस्ती में यरकला तबखे के तमाम ही अफराद ने एक साथी TRS की मिंबर्शिप हासिल कर ली उन्होंने कहा के TRS ही अवाम के मियार पर उतरेगी और मुम्किन अगदामात करते वे बहतरी निस्किमा से अवाम को रहत फराहम की जाएगी केसी यार गारू इस तुना ट्वण्टी प्रोचा कालू शाहा खल्यान लक्ष्मी पेर्टा यावएगा वे नुची डिबवाईद वेला वकवंदा पदार को वेंचर रंगानी वड़र तबखे के लिए हुखुखव मराज के हसूल के लिए वड़रा जैसी की रियासती सतह पर तश्कील अमल में लाई गई महनतकश तबखे की इस रियासती जैसी के कर्विनर की हैसे से डंडी विंकट को मुंतकिब किया गया वड़र तबखे के लोग पत्थर और मीटी का काम करते हैं और इसी से इनकी जिन्दगी का गुजारा होता है दोरे हाजिर में इस तबखे के जवानों ने पड़ लिक कर अपना कुछ मकाम बना लिया है लेकिन अभी इस तबखे की बड़ी आबादी इंतियाई पिछडी वी जिन्दगी गुजारने पर मजबूर है हाल ही में इस तबखे के खायट डंडी विंकट ने वड़र तबखे को हुकुक वइंसाफ का मुतालबा करते हुए इस तबखे के लोगों को एक प्लेट फॉर्म पर जमा करने की मसाईश शिरू की और फिर इनकी ये कोशिश कामियाब हुई और वड़र तबखे की आंट तंजिमों ने अपना एक मुश्तरी का प्लेट फॉर्म बना लिया जिसको वड़रा जॉइंट आक्शन कमेटी का नाम दिया गया है और रियासत गिर सतह पर खायम इस जेसी के पहले कनवीनर की हैसे से डंडी वेंकट को नामज़त किया गया है प्रेस कलब में बात करते वे डंडी वेंकट ने कहा के हुकुमत ने वड़र तबखे को अमबी सी तबखात में शामिल कर लिया है लेकिन हमारा मतालबा है के वड़र तबखे के लिए खुससी कॉर्परेशन खायम करते वे इसका अपना खुससी बजट मक्तस किया जाए और इस तबखे की फलाव बहबूत के एकदामात किये जाएं उन्होंने कहा कि जल्दी जाएसी की जानिब से एक लायमल तै करते हुए हुकुमत से नुमाइदगी की जाएगी और वड़र तबखे के लिए ममकिना मरात हासिल करने की कोशिश की जाएगी बिल्खुस गरिब वड़र जो मौरम का कारोबार करते हैं जो कि इनकी रोजगार का बड़सों से जरिया है मौरम की निकासी और पत्थरों को तराश कर कारोबार करना ही इस तबखे का रोजगार है मगर पोलिस इस तबखे के लोगों को हरासां कर रही है लिहाजा हारा सानी रोकने और इस तबखे को कारोबार की एजाज़त देने की मांग सबसे एहमियत की हामिल रहेगी अधे विरांगा राष्टमुले इस समस्तेल परिसकारा कोश्तों वाने एक सांगाल एर पड़े हैते विडिविडिक उनने मोलांगा वड़ेरल समस्तेले प्रभुत दुश्य थिस्क पड़ू साध्यां गावट लेदनी आशावरकस के कई मतालिबात हुकूमत ने तसलीम कर लिये और तनख्वाह भी फराहम की गई आशावरकस ने मसरत का इजहार किया और केसियार की तस्वीर को दोच से नहलाया आशावरकस ने आच जश्र मनाया, उन्होंने बदकमा खिला और रियास्ती वज़रियाला कीसियार की तस्वीर को दूस्से नहलाया आशावरकस की खायदे टियर्स महिला लीडर ने बताया कि रियास्ती वजिर आला ने कई सालों से अपने हुखक के लिए लड़ने वाली आशावरकर्स के साथ इंसाफ किया है इनको दिगर मरात के अलावा तनखाओं में इजाफा करने के अग्दामाद किये है रियास्ती वजिरियाला ने हालिया बज़ड में कई एक ठोस और मुक्तलिफ शोवेजाद के मफाद में फैसले लिये हैं जिन में आशा वरकर्स के भी बाजह मुतालिबात को पजिराई मिली है और आशा वरकर्स कुछी से जूम उठी और उन्होंने बतकमा खेलते हुए अपनी मसरत का इजहार किया और रियास्ती वजिरियाला से इजहारे तशक्कुर किया नाजरीन अब लेंगे एक छोटा सा वकफा नाजरीन के लिए एक जरूरी इतिला जी हाँ नाजरीन के लिए एक एहम इतिला मरकजी महकुम इतिलात और नश्रियात की जानित से मुल्क में डैस सिस्टम का निफास अमल में आ रहा है मुल्क की 7709 बल्दियात में सिर्फ और सिर्फ डिजिटल सेटब बॉक्स सी कारगरत होंगे आप सिर्फ डिजिटल सेटब बॉक्स पर ही अपने पसंदिदे चैनल्स देख सकेंगे मरकजी हकूमत ने 4A केबल टेली विजन आक्ट 1905 यानियों के तहद ब्राड कास्टर को सकती सा एकामाज जारी किये हैं खिलाफ खानून नश्रिया जारी रखने वालों के खिलाफ सकत खानूनी करवाई की जाएगी यहां से तमाम MSO पर लाजिम है के वो री ट्रांस्मेट सिग्नस को डिजिटल अंक्राप्टेट मोर पर ही रखे नाजरीन मार्किट में दस्तियाब डैस सिस्टम शरायत की खिलाफ वर्जी करने वाले सेटप बाक्स से धोका ना खाएं जी हां डिजिटल एक्सी सिस्टम से आरास्ता सिटप बाक्स ही लगवाएं लेहाजा धोका ना खाएं और महिकुमाय अतलाथ और नशरीयाद की शरायत पर पूरा उतरने वाले सिटि डिजिटल नेटवर्क का सेटप बाक्स ही लगवाएं इस setup box पर आप 99.99 चैनल से लुट्फंदोस होंगे और उन चैनल में 99.99 तक का इजाब होगा City Digital Network मरकजी महिकुमे एतलात और नशरियास से इजाज़त याफता है महिकुमे जाती खिलाब फर्जी करने वालों पर मुकदमात डायर होंगे होशियार नाजदी धोके बाज़ों से खोशियार रहे और City Digital Network मरकजी लगवाज जादी के बाद माइनरिटीज के हक में अब तक का सबसे बड़ा फैसला तिलंगाना के सीम के चंदर शेकर राओ ने किया कि तिलंगाना के तमाम अजला में अब 201 Residential School का प्याम खाने पीने और रहने की तमाम आला सहुलियात के साथ और वो भी बिलकुल मुफ्त क्योंके केसियार का विजन है हर बच्चा पढ़ेगा तो ही गोल्डन तिलंगाना बनेगा अपने बच्चों को तालीम के जेवर से आरास्ता कीजिए और सुनहर तिलंगाना के तामीर में हिस्सा लीजिए दाखले जारी हैं मजीद मालूमात के लिए हमारा नमबर नोट कीजिए वकफे के बाद दुबार आपका इस्तिखबाल है क्या दोहजार वननिस के इंतिखाबात बीजे पी खुले हिंदुत्वा के एजेंटे पर लड़ने की तैयारी कर रही है ये सवाल जहनों में इसलिए उभर रहा है कि कट्टर हिंदुत्वा हामी योगी को वजिरियाला बनाया गया और अखलियतियों मुस्लिम तहाफुजात वो मराद की अब खुल कर मुखालिफत की जा रही है आखर अचानक ही ये क्यूं हो रहा है अंदाजे सही होते जा रहे हैं और बीजेपी ने 2005 को निशाना बना लिया है जबके 2021 में पालिमनी इन्टगाबाद का इनकाद होने वाला है और इन इन्टगाबाद में बीजेपी अपनी टाकत पूरी तरह जोग देने की तैयारियां करने में मस्रूप नजर आ रही है आसार से लगता है कि बीजेपी अब ये इंतिखाबाद खुलकर हिंदुत्वा के एजंडे पर लड़ने का जहन बना चुकी है और उसका इबतिदाई इम्तिहान उसने उत्तर परदेश में करके देख लिया जबके पर मुलका वजिरयादाजम शमशान और खबरस्तान की तक्सίम करने वाली तक्रीर से अवाम की दाथ हसिल करता है और साथी दिगर मुक्तलिव खायदिन मुक्तलिफ किसम की नफरतंगेश तक्रीरों के जरिये अवाम की नफट ट्रोलते हैं और फिर उनकी कोशिशें समरावर साबित होती हैं और आवाम इन जहरीली तक्रीरों के अवस बीजेपी को उत्तर पर दे जैसी बड़ी और अहम रियासत में 314 के लगबग निशिस्तें जिता कर देती हैं तो इस से बीजेपी के होसले बलंद होंगे और अब बीजेपी के होस चेहरे को मुल्क की सबसे अहम और बड़ी रियासत का वजरियाला बना दिया योग्यादी त्यानाद की जबान से निकलते वे शोले समाज में नफरत की आब्यारी करते हैं वो खुले आम एक के बदले दस के खायल हैं जबके वो अखलियतों को मराज देने के हक में नहीं है लहाजा इनके बरसर अक्तेदार आते ही मीड बीफ चिकन सब कुछी नदारित हो चुके हैं और फिर सबजियां सोने का भव एक्टियार कर रही हैं और माएंगाई का एक संगीन मार आवाम को जेलना पड़ रहा है इससे रियासत हुकुमत कैसे निप्टेगी ये एक अलग बहض है लेकिन अब कट्टर हिंदु तुआ की सिम्ट बीजेपी पेश खदमी करती जा रही है और साथी हर रियासत में मुकामी मसाहिल को लेकर अखलियतों को घेरने और उनके हुकुक की मुहिम शुरू की जा चुकी है रियासत तिलंगाना में भी शिद्द से ऐसी ही मुह का आगास हो चुका है जबके रियासती हुकुमत ने यहां पर मुसल्मनों को बाराफिस्द तहफुजात देने का एलान किया है और इस सिल्सिले में अमली इखदमात किये जा रहे हैं मगर मामला अभी दिली दूरस्त का साहे लेकिन बीजेपी इसके खिलाफ सरगरम हो चु की है बीजेपी की यूद विंग बीजेवायम ने निजामबाद कलेक्टेट पर धरना मनजम किया था और साथी 24 मार्च को एसेंबली के घहराओ का भी मनसुबा तयार था जिसको पोलिस ने नाकाम बना दिया बीजेवायम ने बाराफिसद मुसलिम ताफुजात के तालोग से रियासती हकूमत को दो टोक इंतेबा दिया के वो इस सिल्सले में अपनी कोशिचों को खतम कर दे बासूरत दिगर संगीन नतायच का सामना करना पड़ेगा इसी तरह 28 मार्च यानि आज के दिन बीजेपी के जिलही सदर पल्ले गंगारडी ने साफवती बायान में दो मजभी जियारतों पर सबसिटी फराम की जाए उन्होंने कहा कि चार धाम और दूसरे धार्मिक अस्तानों पर जाने वाले वक्तों को इनके मुलक में सबसिटी मिलना लाजमी है और साथी हिन्वों को भी दिगर मराच वो हुखुक भी फराम होने चाहिए उन्होंने मिसाल देते वे का कि र्यास reflect कहुँ के नादान में कपड़े देती है और क्रिशनों को क्रिस्फमस में कपड़े दिए जाते हैं तो पिर इसी तरह हिन्हों को भी दस्धरे के मुखे पर कपड़ों की तकसीम अमल में लाई जाये इस सूरतحाल के सामने आने के बाद बीजे पी के स कुलर शेहरों के जहनों में उभर रहा है। कुलर शेहरों के जहनों में उभर रहा है। कुलर शेहरों के जहनों में उभर रहा है। संदकबीर नगर रैलवे स्टेशन के खरीब धमाका एक शथ शदीद सखमी कच्रे में दस्तियाब चार बंबे से एक फट पड़ा। तरपरदेश में संदकबीर नगर खरीब अबाद रैलवे ट्रेक पर आज एक धमाका हुआ जिसमें एक शथ शदीद सखमी हो गया। पुलीज राये ने बताया के खरीदवाद इस्टेशन के मुखलिस पूर्थ तिरपाडी मार्किट के दर्मियान रैलवे क्रासिंग के ट्रैक नमबर एक पर सुबा कच्रा चुनने वाले राजु थापा नामी नेपाली नौज़ान को बड़साती में लिप्टे वे चार ब पर बबंधमागे की इतला पर पॉलिस सुप्रिटेंट हैलालाल रैलवे स्टेशन सुप्रिटेंट समयत कई दिगर आला आफसराल मुखल पर पहुँचे बरसादी में लपेट रेवे तीन दिगर बंब को डिफ्यूस कर दिया गया रैलवे पॉलिस रैलवे सेकूरिटी फ वफादर रहा मदरसा असोसियेशन अब बीजेपी के मुदासराई करता नजरा रहा है। जो इसे खब भी मुकाँ और मुकाँ और मुदादर पर इसी तरह बीजेपी मुकालिब मुझाराव वहतेजाच करते रहे हैं। वफादर रहा मदरसा असोसियेशन अब बीजेपी के ख़़ए गए और मुदार पर इसी तरह बीजेपी के सरकार खायम हुए तो उन्हें उम्मीद है कि सुपका साथ सुपकावी प्यास का नारा रहा हकिकत में जरूर सामने आएगा। नोईडा में आफरीकी तल्बा पर हमले का विजरात खारीजा ने सक्त नोट लिया और योगी हुकुमत से जवाब तलब किया। वजिर खारजा शुष्मा सुराज ने नोईडा में आफरीकी तालिब इल्मों पर हमले के बारे में मंगल कोतर परदेश के वजिराला योगी यादी तेना से बात की दरसे इस मामले में एगर मुलकी तालिब इल्म ने शुष्मा को ट्वीट किया था कि हमारे लिए लिए को खत्रे में डालने के बराबर है सुष्मा ने जवाब जाके बरके जुष्मत इस मामले से आगा हो चुकी है और हम कारवाइक कर रहे हैं सुष्मा ने ट्वीट किया कि मैंने ग्रेटर नोईडा में आफरीकी तालिब इल्मों पर हमले के बारे में उत्तर परदेश क तालिब इल्मों पर हमला हुआ था हमले के वीडियो शोशल मीडिया पर भी वाइरल हो रहे हैं दरसल पीर को सेकलों लोगों ने ग्रेटर नोईडा के परीचोक पर केंडल मार्च किया ये लोग दो दिन पहले वननिस साल के एक लड़की की मंशात के ओवर डोस से हुई मौ पर नारास्ते मुझाहरे के दोरान लोगों ने नाजरियाई तालिब इल्मों को ग्रेटर नोईडा में मंशात के लिए जम्यदा ढहराते हुए उन्हें बाहर निकाना लेकी मांग की है लोगे मुझाहरे के वज़ा से तीन किलोमेटर तक का रास्ता मजदूद हो गया इस पुलिस ने पांच नाजरियन तलबा को फुष्टाज के लिए हिरासत में ले लिया है गोश्की दुकानों के लाइसंस का मौमला अदालत ने सवाल किया के लाइसंस की तजदीत क्यों नहीं की गई जवाब तीन अप्रेल को अगली समात में देना होगा इलाबाद हाईकोट की लगणू बिंजने गोश्की दुकानों के मामले में एहना पचला देते वे मुनसिपल लगणू और हुकोमत से इस अफसार किया के अभी तग गोश्की दुकानों को लाइसस की तजदीत किया जाने के लाइसंस की तजदीत की दुछा को पुछा कि शाह पुतिन और दिगर की जानिब से दायर दर्खास पर जारी किया है। शिकायत कुनिनान बता है के शेहर में चल रही गोश्की दुकानों के लाइसंस तज्दीद के जाने का मुतालबा मुंसिबल समय ज्रियासाती हुकमत से भी किया गया था। इसमें कहा गया है के साल 2014 में गोश्की दुकानों के लाइसंस की मुद्द पूरी हो गई थी। अर्जी गुदारों ने दर्खास देकर लाइसंस की तज्दीद का मुतालबा बल दिया से भी क्या था। हुकम जारी किया जाए। अगली समय ज्रियासाती हुकमत ने मुंसिबल लगनों से स्वाल किया किया कि इस मामले में अभी तक क्या करवाई की गई है। या ना करने के मामले में बिल बैट कर फैसला करें। अधर दिया समय ने कहा कि मरकज और जमू कश्मीर हुकमत आपस में मिल बैट कर ये तेह करें के जमू कश्मीर में मुस्लिम अखलियत में है या अक्सिरत में। इससे पहले अदालत ने दर्गास पर नोटी जारी करते वे मरकजी और रियास्ती हुकम से जवाब तलब क्या था अंकर शर्मा की दर्गास में कहा गया है कि रियास्त में हिंदू अखलियत में हैं और मुस्लिम अक्सिर्थ में इसके बाविद रियासत में 38-30 मुसल्मानों को ही अखलियतों का फाइदा हासिल हो रहा है जबके ये सही एकदाम नहीं है जबके कश्मीर में सहलियात इन्वों को मिलनी चाहिए दर्गाज में ये भी कहा गया है कि कुछता पचास साल से रियासत में अखलियतों की मुर्दम शुमारी नहीं हुई है और नहीं अखलियती कमिशन की तश्कील अमल में लाई गई इसलिए अखलियती कमिशन की भी तश्कील अमल में लाई जाए सरकारी मलाज़मीन का जिला भर में पेंडाउन प्रोग्राम मलाज़मीन ने प्रगती भवन का गेराउ किया और धरना दिया और खाती खायदीन की गिरफतारी तक एहतिजाज का इंतिबा दिया मेर बल्दिया का बस्ती बाटा प्रोग्राम मसलसित जारी है उन्होंने डिविजन एक और एक तालिस का दोरा किया, अवामी मसायल की समात की और सफाई में ताउन की खोहश की क्या बीजेपी दोहजर निस के पार्लीमान इंतिखाबात में इंदू उत्वा को एजिंडा बनाएगा एक अहें मुटता हुआ सवाल आसार बताते हैं के बीजेपी अब खुला रुख इक्तियार कने का जहन बना चुकी है उत्व परदिश में गोश्की दुकानों के लाइसस की तज्दित क्यों नहीं की गई हुकुमत और लखनो बल्दिया से अदालत का सवाल जवाब 3 अपरेल तक दिया जाना लाजमी है खबरे इतनी ही नई खबरों के साथ फिर मुलाखात होगी तब तक के लिए जै अजासत आला हाफिज